आपके सामने अभी योगा का डिमोंस्टेशन कर रहे थे राम मौतर तीवारी जी इस बार एक कमी खली डॉक्टर साहू जी की जो अक्सर ऐसा होता था कि साहू जी वैद भी हैं और सारी चीजें कराते थे इत्फाक से इस बार नहीं है तो राम मौतर तीवारी जी उनकी टीम पर ही सारी जिमधारी आ गई वो हमेशागा कर रहे कि को भी बहुत अच्छे तरह से एक्स्प्लेईन कर देते थे ये इन साहला कोशिस करेंगे कि योगा का जो यह जो सिलसला है यह खतम नहों आइंदा दिनों पर भी इंशाला हLY चीज की जाए योगा को और फैलाया जाए योगा के जरीए सेहत मन्द रहने की जो भी कोशिस है वो इंचाले अन्वस्टी में की जाए स्टूडेंट्स के लिए, स्टाफ के लिए या टीचर्स के लिए मैं आज के इस मौके पे हमारे दर्मियान हमारे प्रोवाईशांस्वा साहब मौजूद है मैं रिजिस्टार साहब मौजूद है मैं रिजिस्टार साहब से दर्खास करूँगा रॉष्णास करें डॉक्टर एमे सिकंदर साब असलाम अलेकूं योगा के बार में मैं थोड़ा बहुत जानता हूं उसको मैं जो उसके जो फाइदे हैं मैं डी गुड़ गुड़ गुड़गाउं तो मुझे वहां पर योगा चारिया का कैम्प लगा था मैरे एक सरदाजी दोस्त थे उन्हें काय कि आप चलो मैंने काय कि मैं तो कभी योगा थो मैं तो नो थोड़ा फैसिकल ट्रेनींग होगा कर सकता हूं कि यतना ही तो करना बैट के ऊपर निकुद करना यह करना चुब दोजार पांज में इतना प्रापॉलरेटी नहीं है योगा तो मैं मुझे मुझे मिला है में एक दीन का जो सीविर है मैं आटन किया है तो कही सारे उसमें गुड़गाओं के गाउं से तो मुसल्म मैं करता हूँ लेकिन मैं 10-15 मिनिट योगा के कुछ है नमास के बाद मैं थोड़ा देर कर लेता हूँ उस्ट्रेचिंग एकसे से जानू लोग विलों हो गया स्ट्रेचिंग कर लिया तो उसे आपको सरीर को ठीक रखना है आज के दिन जो स्ट्रेस तनाव बर जिंदे ही है य जैसा ही उमर के लिए 40 एंड हो उनके अच्छा रहेगा आप यंग एज पे आप सिक लेते हैं वह बहुत ज्यादा करने का जरूत नहीं है आप तो नमास पढ़ते ही है वो योगा का ही पोश्टर है वो तो आप मिला के आपको जो भी ठीक लगे उसमें आसन में बहुत सारे आप इंडरनेट में भी मिलता है चार्ट के अलबा तो आप कर लिजी तो आप फाइदामन रहेगा कास करके आप जो गर में जो महिला भी है उनको भी आप वाइब कर सकते तो बच्छों को साथ भी कर सकते यह बहुत फाइदामन वाले चीज़ है यह कोई दरम इसमें बीच पर उसको ज्यादा एफीक्टिव बनाने के लिए करते है आपको कई जरूत नहीं है आप किसी और धरम कर लिए करने यह कहीँ सारे मेरेसा आपको नमाजी है वोगी करते हैं तो मैं आपको तो नहीं रहु हूँ इसको कोई आप इसे दूर आप मन में आपको आपके पास कोई डाउट से वो अठा दे आप अपने को देखे ऐसे इंडी जूवल आपको बाड़ी के लिए फाइदा है आपका स्ट्रेस बरी जो कास करके जो स्टूडन्स है जो एक्जाम स्ट्रेस है आप बृतिंग एसरसाइस तो है उमें चाहूंगा ओन आपकाली किसी भी उसमें से को अपके जो ठीक लगे चाह पांच कर लिजिए घर का ओगया आकर लेता हरत आंकली जास यह कर लेते हो कर लेंगे 10 मिन च्रजान मिनीट वी तो मैं रमाफाहू जी के लिए नन्या ऋजाओए थांचा जो आर्गनेसिंग कमिटी हैं रहुमत अला साब और फर्याद है तो कम समय के अंदर ये करना पट रहा हमरे पास ज्यादा फंडिंग भी नहीं है उसके बाद भी मैं सब को धन्यवाद भी देना चाहता हूँ आज के जो रुसमात हमने बात के लिए टाल दिया था मैं बहुत ही अदब और इस्टराम के साथ अपने प्रोवाई शैंसलर जनाब प्रफिसर शकीर अहमत साब से दर्खास्त करूँगा कि हमारे आज के महमान के खेर मगदम के लिए उनकी खिदमत में शौल उड़ा करें रा आम अतरती वारी जी और अब चुकि सभी लोग अपना काम छोड़ के आए हैं इसलिए पहले शेशन को मुफ़तर करते वे बहुत ही अदब हैतराम के साथ मैं तर्खास्त करता हूं अपने इंवस्टी के प्रोवाई शैंसलर आली जनाब डोग प्रोफिसर शकीर अहमत साब कि आज के मौके पे हमें अपने खिताब से नावाजें प्रोफिसर शकीर अहमत साब वेरी गूड बार्निंग एक तो सबसे पहले मैं आप सब लोग को ले ली मुबारक बार देता हूं क्यूंकि आज का विकेशन भी चल रही हैं और उसके बावजूद आप अपना टाइम कीमती निकाल के यहां आए और शिरकत करी जैसा आप लोगों को पता है कि आज इंटर जाती है कि इस डे को मनाने का जो शिर जाता हुआनी कंट्री को ही जाता हम नहीं दिया यह योगर्डे तो इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे लिए हम लोग जैसा रिश्रा साब ने भी कहा हैल्थ के लिए उतना हम फिकरमन नहीं रहते हैं जो रहना चाहिए लेकिन ज्रूरी है कि थोड़ा टाइम अपना एक दिन के अंदर फ्रक निकाल कर अपनी उपर भी कर्च करना चाहिए हम सारा टाइम दूसरों के उपर ही खर्च करते रहते हैं अपनी हेल्थ बहुत जडरूरी है जब आप हैल्थ अच्छी होगी तो आप आगे बढ़ सकते हैं जो बहुत अच्छी चीज है और इसको हम रोज आदा घंटे या पंदा बीस मिनट टाइम निकाल के कर लें तो जादा बहतर रहेगा यह नहीं कि आज इंटरनेशन योगा डे है तो आज ही कर लिया इसको थोड़ा निकाल के आप कर लें दूसरी बात यह है कि जो लोग मैं उनका अभी शुक्रियादा करता हूं जो चेर्स पर बैठे हैं जिन्होंने पार्टिसिपेंट नहीं किया लेकिन सीखा है आने वाले वर्त में शायद वो आपका पार्ट बने और नहीं तो घर पे जाके आज जो भी इस्पिरेशन लिए यह जो भी सीखा है थोड़ा बहुत करने उसके अलावा जो सबसे इंपार्टेंट चीज़ यह है कि इसमें जो हमारी कमेटी है जो चेर्मेन थे हमारे रहमतुल्ला साब और फर्याद जो हैं इनका बहुत इंपार्टेंट रोल है क्योंकि वेकेशन में लोगों को इकटा करना आसान काम नहीं है उन्होंने पुरा प बशुक्रिया बस रहमतुल्ला साब और आज जितना बस में इतनी भूलना चाहूंँगा क्योंकि आज कर दिन ऐसा है कि करने का है और आपनी किया भी है और इसको कल भी करियेगा जाके ठीके बहुत बशुक्रिया से एक बहुत बार बदाते हैं कि अभी पहली बार सरलोगो के ही इंस्पिरेशन से हम अभी तक 2015 से योगा मुलाना अजाद उर्द इंवस्टी में सेफ हैदरबाद में केमपस में होता था इस बार पहली बार हैदरबाद में केमपस के साथ साथ मॉडल स्कूल फलक्नुमा दर्बंगा और मेवात नुह इन सारे केमपस में आज योगाड केमपस हैं बाहर के वहाँ भी मनाने का इरादा है और इंचालला आगे के लिए प्लान करेंगे और यह सब शायद मुम्किन इसलिए हो सका कि प्रोवाइशन साहब और रेजिस्टार साहब का यह यह मुहबत है स्टूडेंट से कि नहीं होना चाहिए सहत के लिए ठीक है और और अवेरनिस आनी चाहिए तो आपका भी शुकष्या कर साहत और मेडिया के भी हमारे साथ ही कुछ बाहर से आये हैं डीडी ड्यूज की टीम आई है हमारी एफो मेडम आई है तो हम सब का शुक्रिया अदा करते हैं लेकिन रस्मी तÓर पे जो शुक्रिया करने का फरीजा ह है, वो हमारे इस कमीटी के चेर्मेन पुफसर S.M. रहमत अल्ला साहब जो डीन सेटर्लाइट कैمपस भी है और इस कमीटी के चेर्मेन भी है, मैं उनसे अदबन दर्खास करता हूँ कि जो इज्यार तशक्र का फरीजा है अंजाम दें पुरista SM रहमतुल्ला साथ और हमारे खास तरफे जो गुमा करने की कोशिश करेंगा और करेंगे भी तो बहरहाल सब का बहुत शुक्रिया नचुक्रिया मेरे दर्खास थे मेरी बागी साथियों से अपनी जगा बैटे रहें इस बार इत्फाक है कि रमजान में योगा नहीं आया पिछले चार सालों के बाद पहला मौका है जब रमजान के बाद योगा आया है तो रिफ्रेश्मेंट का इंतजाम भी किया है हमारे साथी डॉक्टर यूसुफ खान साहब ने अच्छा रिफ्रेश्मेंट तयार किया है आप अपने नशिस्तों पे तश्रीफ रखें आप तक पहुँच जाएगा सेकंड शेशन के लिए जो लोग इंटरेस्टेट हैं बराए मेरमानी बैठे रहेंगे उन लोगों तक आपको कुछ भी लाने के ज़रत नहीं है स्टेशनरी आपको बिलकुल मिलेगा पेंसिल या रेजर या चार्ट पेपर उससब चीज़े मिलेंगी और उसमें जो लोग काम्याभी हासिल करेंगे उनके लिए भी इनामात का इंतिजाम है और मैं खास्तों से एक बात मैं भी कहना चाता हूँ यूसुफ साब चाहा रहे थे कि आईट्याई के बच्चे जो इस समय मौझूद है कैमपस में वो शायद इकलौते बच्चे हैं या इकलौता डिपार्टमेंट है जिसके बच्चे हैं कैमपस में मैं उनका खुसूसी तौर पर शुक्रियादा करता हूँ कि आप सब बच्चों ने ये जोश दिखाया अपना वक्त निकाला बेहत शुक्रिया सर झाला बच्चे हैं